Hello friend, welcome to your own channel Dailystock. तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम KRBL के डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको KRBL के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये कंपनी क्या काम करती है। तो देखिए ये जो कंपनी है वर्ल्ड की एक लीडिंग बासमती राइस प्रोड्यूसर ये कंपनी हमें नजर आती है, यानी कि बासमती राइस बनाने का ये कंपनी काम करती है। और कंपनी के फुली इंटीग्रेटेड ऑपरेशन से, यानी कि कंपनी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से लेके उसके अलावा जो उसकी प्रोसेसिंग, जो पैकेजिंग होती है, उसके बाद में एट दी एंड जो कंज्यूमर तक जो प्रोडक्ट पहुंचाना होता है वो भी ये कंपनी खुद ही करती है, यानी कि जो ब्रांडिंग और मार्केटिंग है कंपनी की वो भी ये कंपनी खुद ही करती है। तो इन भी देखा जाए तो यहाँ पे राइस के ऊपर कंपनी का फोकस रहता है। और बेसिकली अगर हम देखेंगे अभी पिछले एक दो क्वार्टर से और पिछले एक दो साल से कंपनी का एक्सपोर्ट पे भी यहाँ पे फोकस हमें बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। देखिए डेफिनेटली अगर आने वाले टाइम पे कंपनी का एक्सपोर्ट पे अगर ज़्यादा फोकस होगा, कंपनी ज़्यादा एक्सपोर्ट करने पे फोकस करेगी, वहाँ पे डेफिनेटली कंपनी के लिए एक अच्छी डिमांड वहाँ पे क्रिएट होती हुई हमें नजर आएगी और एक कंपनी अच्छे लेवल पे ग्रो भी हमें करती हुई नजर आएगी। तो देखिए लगभग 6,800 करोड़ का इस कंपनी का मार्केट कैप है, तो एक स्मॉल कैप कंपनी है। अगर हम पी रेशियो की बात करेंगे तो 14 के पी रेशियो पे ये कंपनी ट्रेड हो रही है। तो वैल्यूएशन वाइज अगर हम देखेंगे तो वैल्यूएशन काफी अंडर कंट्रोल हमें नजर आते हैं और 173 की यहाँ पे कंपनी की बुक वैल्यू है, यानी कि अगर हम प्राइस टू बुक वैल्यू की बात करेंगे तो टू टाइम से भी कम पे ये कंपनी हमें ट्रेड होती हुई नजर आ रही है। अगर हम यहाँ पे आरओई के नंबर की बात करेंगे तो 11.8% का रिटर्न ऑन इक्विटी है और अराउंड 15% का हमें यहाँ पे आरओसी का नंबर नजर आता है। तो देखिए तो देखिए रिटर्न रेशियो की अगर हम बात करेंगे तो इतने अच्छे कंपनी के हमें नजर नहीं आते हैं, तो ये एक बड़ा रीजन है जिसकी वजह से मुझे लगता है कि कंपनी के वैल्यूएशन यहाँ पे हमें कम नजर आते हैं। अब अगर हम यहाँ पे डेट की बात करेंगे तो 145 करोड़ का डेट है, तो डेट का नंबर काफी कम है। अगर हम डेट टू इक्विटी की अगर हम बात करेंगे तो 0.04 का यहाँ पे डेट है, तो डेट से रिलेटेड हमें यहाँ पे कंपनी के कोई भी इशू नजर नहीं आते हैं। वैसे अगर देखा जाए तो इंडस्ट्री का पी फोर्टी थ्री का है, तो उसके कंपैरिजन में ये कंपनी हमें वन थर्ड वैल्यूएशन पे ट्रेड होती हुई नजर आ रही है। और अराउंड 1.21% का कंपनी का डिविडेंड यील्ड भी है, जो कि अगर आप देखोगे अराउंड तीन रुपए का शेयर, तीन रुपए पर शेयर का डिविडेंड हमें यहाँ पे कंपनी का नजर आता है। तो देखिए यहाँ पर ये कंपनी इतने कम वैल्यूएशन पे यानी इतने कम पी रेशियो पे ये कंपनी ट्रेड क्यों हो रही है, उसके पीछे का एक रीजन ये भी है कि पिछले चार साल से कंपनी के नेट प्रॉफिट के नंबर्स में हमें कोई ज़्यादा ग्रोथ देखने को नहीं मिली है और रेवेन्यू के नंबर्स भी इतने ज़्यादा कंपनी के ग्रो नहीं हुए हैं। अगर आप देखोगे रेवेन्यू के नंबर्स यहाँ पे थोड़े से बड़े थे, फिर 2021 में रेवेन्यू के नंबर्स फिर से कम हो गए थे और उसके बाद अगर हम देखेंगे 21-22 में यहाँ पे रेवेन्यू का नंबर कंपनी का थोड़ा सा बड़ा था। हाँ, ये बोल सकते हो कि बीच में हमने कोविड से रिलेटेड इश्यूज देखे हैं, लेकिन उससे पहले भी अगर हम देखेंगे तो कोई इतनी ज़्यादा हमें ग्रोथ देखने को नहीं मिली है।
तो अगर हम पिछले कुछ क्वार्टर से कंपनी के नंबर्स की अगर हम बात करेंगे तो देखिए यहाँ पे 1200 करोड़ की कंपनी ने रेवेन्यू के नंबर दिखाए थे। फिर उसके बाद में मार्च 2022 तक कंपनी ने एक बार भी ये रेवेन्यू के नंबर को टच नहीं किया था। लेकिन अगर हम पिछले क्वार्टर में देखेंगे तो कंपनी ने अपना हाईएस्ट ईवर सिंगल क्वार्टर का रेवेन्यू यहाँ पे दिखाया है। इसके कंपैरिजन में यहाँ पे 10 करोड़ से रेवेन्यू का नंबर कंपनी का बढ़ा है। और अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो यहाँ पे कंपनी ने हाईएस्ट ईवर सिंगल क्वार्टर की प्रॉफिटेबिलिटी भी रिपोर्ट की है। बाकी अगर हम पहले देखेंगे तो कंपनी के नंबर डेढ़ सौ करोड़ से कम ही हमें यहाँ पे नजर आते हैं। तो इन वे देखा जाए तो पिछला क्वार्टर कंपनी का काफी बढ़िया रहा है। लेकिन देखिए जो बेसिकली अगर आप देखोगे अप्रैल से जून वाले क्वार्टर के अंदर बहुत सारे जो घर होते हैं तो वहाँ पे पूरे साल का जो उनका एक तरीके से राइस होता है वो खत्म हो जाता है और वो वापस अपने घर के लिए एक साल का राइस साथ में लेते हैं। तो बेसिकली ये जो क्वार्टर होता है ये कंपनी के लिए इन अ वे यहाँ पे सबसे बढ़िया क्वार्टर पूरे साल में ये क्वार्टर कंपनी के लिए रहता है। तो आने वाले टाइम पे कंपनी कैसा परफॉर्म करती है ये देखना काफी ज्यादा जरूरी रहेगा। तो एक क्वार्टर के बेसिस पे हम यहाँ पे कॉल नहीं ले सकते। बाकी अगर हम देखेंगे तो बाकी अभी भी हमें अंडर परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। अब अगर हम यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करेंगे तो शेयर होल्डिंग पैटर्न यहाँ पे कंपनी का काफी अट्रैक्टिव हमें नजर आता है, क्योंकि अगर हम देखेंगे तो मार्च 2020 में प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया था और उसके बाद में पिछले क्वार्टर में भी प्रमोटर्स की होल्डिंग बढ़ी है। तो अगर हम देखेंगे दो क्वार्टर में प्रमोटर्स की होल्डिंग 0.5 परसेंटेज हमें बढ़ती हुई नजर आई है। अगर हम एफ I S की होल्डिंग की अगर हम बात करेंगे तो पिछले क्वार्टर में एफ I S ने भी अपनी होल्डिंग को इंक्रीज किया है और अगर हम डी I S की होल्डिंग की अगर हम बात करेंगे तो पिछले क्वार्टर में डी I S की होल्डिंग भी हमें यहाँ पे बढ़ती हुई नजर आई है। अब अगर हम यहाँ पे गवर्नमेंट की होल्डिंग की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे मार्च 2020 में गवर्नमेंट ने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया था, फिर उसके बाद में जून 2020 में भी गवर्नमेंट ने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया था। तो इन वे देखा जाए तो गवर्नमेंट का भी अराउंड सिक्स परसेंट का यहाँ पे हमें यहाँ पे होल्डिंग नजर आता है। तो इन वे देखा जाए तो होल्डिंग पैटर्न हमें यहाँ पे अच्छा नजर आता है। और अगर हम पब्लिक की होल्डिंग की अगर हम बात करेंगे तो पिछले तो यहाँ पे जो पब्लिक की होल्डिंग है वो पिछले क्वार्टर से हमें लगातार कम होती हुई नजर आ रही है। तो इन वे देखा जाए तो शेयर होल्डिंग पैटर्न यहाँ पे कंपनी का थोड़ा सा हमें अट्रैक्टिव नजर आता है। तो अब अगर हम यहाँ पे कैश फ्लोज की अगर हम बात करेंगे तो देखिए पिछले तीन साल से लगातार जो ऑपरेटिंग कैश फ्लोज के नंबर्स हैं वो कंपनी के पॉजिटिव हमें नजर आते हैं। और लगातार इन्वेस्टमेंट की अगर हम बात करेंगे तो कंपनी लगातार री इन्वेस्टमेंट भी कर रही है, अपने प्रोडक्शन कैपेसिटी को इंक्रीज करने की कोशिश यहाँ पे कंपनी की तरफ से हो रही है। उसके अलावा अगर हम फाइनेंसिंग एक्टिविटी की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे जो आउटफ्लो हमें देखने को मिल रहा है, यहाँ पे कंपनी ने एग्रेसिवली अपने डेट को कम किया था। फिर उसके बाद अगर हम देखेंगे तो अभी ये दो साल हमें जो आउटफ्लो देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पे जो कंपनी ने डेट को कम किया है तो उसके लिए हमें यहाँ पे ये आउटफ्लो देखने को मिल रहा है। और अराउंड 82 करोड़ के कंपनी ने डिविडेंड भी पे किए तो 82 करोड़ हमें यहाँ पे वो भी नजर आता है। लेकिन एट the and अगर हम देखेंगे पिछले तीन साल से लगातार net positive cash flow company हमें ये नजर आती है, तो वो भी एक अच्छी बात है। लेकिन देखिए वो एक नेट कैश फ्लो होना कंपनी एक अच्छी बात है, लेकिन वहां पे एक अच्छी वे में ग्रो करना भी हमें यहाँ पे देखना चाहिए।
तो देखिए टू एटी नाइन रुपीज़ पे ये स्टॉक अभी ट्रेड हो रहा है। अपने ऑल टाइम हाई से मोर देन फिफ्टी परसेंट के डिस्काउंट पे ये कंपनी हमें ट्रेड होती हुई नजर आ रही है। तो देखिए एक तरीके से अगर हम वैल्यूएशन वाइज अगर हम बात करेंगे तो ये स्टॉक काफी अच्छा नजर आता है वैल्यूएशन वाइज, लेकिन अगर हम ग्रोथ वाइज अगर हम देखेंगे पिछले चार साल में बिल्कुल भी कम ग्रोथ, अब बहुत ही नी के बराबर हमें यहाँ पे ग्रोथ के नंबर देखने को मिले। तो वहाँ पे डेफिनेटली देखा जाए एक इन्फ्लेशन वाइज जो ग्रोथ होती है यानी कि पाँच से छः परसेंटेज के नंबर्स ग्रो होने चाहिए, वो भी हमें नंबर यहाँ पे देखने को नहीं मिला है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से डेफिनेटली जब तक ये नंबर्स लगातार कंटिन्यूसली ग्रो नहीं करेंगे मार्केट यहाँ पे लगभग जो चौदह का पी रेशियो है उसे बीस का पी रेशियो मार्केट यहाँ पे नहीं देगा। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो मेरे ख्याल से यहाँ पे कंपनी की मैनेजमेंट कैसे क्या बोल रही है, अभी करंटली जो नंबर्स हैं वो देख के मेरे ख्याल से long term point of view से डेफिनेटली अभी यहाँ पे अवॉइड करना चाहिए। मेरे ख्याल से तो अवॉइड करना ही यहाँ पे डेफिनेटली सही रहेगा। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि के आर बी एल के पूरे डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.